chain rule, ठीक है, type 3, chain rule apply करके हम questions करेंगे, ठीक है, देखो, मुझे बोला है, question दिया है, question कुछ ऐसे दिया है, जहाँ से देखिए, बोला है, find, dy by dx, if y equals to, 8x का square, plus 3x cube, minor, plus 4, का power 3, इसका भी trick है, इसका भी trick है, पहले lengthy method कर लेंगे, फिर trick पर apply करेंगे, ठीक है, अब देखो, अगर आप इसको expand करोगे, पहुत lengthy होगा, अगर आप इसको बोलोगे, sir, मैं a plus b plus c का whole cube, multiply करके फूरा निकालूंगा, y का भी लूँ, फिर यहां पर डालूंगा, करूंगा, तो भाई, उसमें तो आपका algebra में आधा घंटा चला जाएगा, ठीक है न, तो आप क्या करेंगे इसको, आप क्या करो, यह जो अंदर है, इसको आप m ले लो ठीक है, let, तो let मैंने क्या किया, m equals to 8x square plus 3x cube plus 4 लिया, तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, y equals to लिख सकता हूँ, m cube, and m यहाँ पर constant नहीं है, यहाँ से लेखो, नीचे कौन है, x, तो यहाँ पर x मेरा variable है, हाँ कि न, x मेरा variable है, अगर आप देखो, एक variable से जो बना होगा, वो तो variable है न, y variable क्यों है, क्योंकि y x को लेके बना है, समाझ रहे हूँ, मतलब यहाँ पर, देखो, नीचे मैं बोला, आपको नीचे जो होता है, वो variable होता है, तो अभी यहाँ पर x variable है, तो x को लेके जो बना होगा, वो भी variable है, हाँ कि न, x को लेके कौन बना है, y बना है, x को लेके m भी बना है, तो यहाँ पर m is not a constant, because m is made up of due to a variable, m is a variable, ठीक है, m क्यों variable है, क्योंकि x एक variable, because x is a variable, हाँ कि न, and m मैं x है, उस समाज आ रहा है, मैं क्या बोल रहो, हाँ कि न, अब क्या करेंगे, देखो, तो अब आप क्या करो, dy by dx equal to, d by dx of, y मतलब m का पवार क्योंकि अब देखो, अगर m constant होता, मैं उसको differentiation के बाहर pull कर लेता, बाहर ले लेता, हाँ कि न, but m constant नहीं है, m क्यों constant नहीं है, क्योंकि m क्यों अंदर x है, तो m एक variable है, m को आप बाहर नहीं ले सकते, एक constant को आप differentiate नहीं कर सकते, बट एक variable को आपको differentiate करना पड़ेगा, एक variable को आप बाहर नहीं ले सकते, एक variable को आपको differentiate करना पड़ेगा, तो ये m को आपको कैसे भी करके differentiate करना पड़ेगा, बट differentiate करने का rule है, आप जिसको differentiate कर रहे हो, और नीचे होना चाहिए, denominator में होना है तो मेरा क्या कैसे भी करके निच्चे dm आना पड़ेगा तब ही जाके मैं डिफ्रेंशेट कर पाऊँगा कुछ समझ रो रहे मैं m को x के हिसाब से नहीं कर सकता रहे क्यूंकि m equals to this मज़े जब मैं m के जगे पर value डाल दूँगा ओ m का power cube हो जाएगा मतलब इसका cube हो जाएगा उसके लिए मेरे पास formula नहीं है नहीं समझ रो रहे ये whole cube के लिए मेरे को पहले इसको expand करके linear formula आना पड़ेगा ये cube का formula नहीं है मतलब क्या बोलूँ देखो अगर मैं d by dx of y के जगे पर ये value डालूँगा रहे पूरा तो क्या हो जाएगर 8x square plus 3x cube plus 4 का power whole cube है की नहीं बताओ मैं इसको solve करने के लिए मेरे को पहले ये part को a plus b plus c का जो whole cube है उसको expand करना पड़ेगा फिर जाकर differentiate करूँगा समझ रहे हो उसको कैसे expand करूँगा मैं वो तो बताओ पहले मेरे को वो नहीं कर सकता इसलिए मैंने क्या किया इसको ले लिया m तो m अभी मेरा variable है variable को आप बहार नहीं ले सकते variable को कैसे भी करके आपको differentiate करना पड़ेगा differentiate करने के लिए आपको ये m है तो नीचे कैसे भी करके आपको m चाहिए dm चाहिए अब dm नीचे अगर आप लाओगे उपर भी तो multiply करना पड़ेगा ना ना नहीं समझ रो रहे आपको m को देखो आपको m को अगर आप differentiate m को करना चाहते हैं करना तो जरूर ही है अगर हम करेंगे तो नीचे कैसे भी करके मेरे को dm चाहिए रहे अब नीचे अगर मैं dm लाओँगा उपर भी तो dm multiply करना पड़ेगा ना अगर आप बोलोगे sir मैं denominator को 2 दे दिया तो numerator बुरा नहीं मनेगा तो numerator को भी 2 दे दो 2 multiply गरके 2 divide कर दो answer हो जाएगा हाँ की ना समझ रहे हैं बात को में क्या बोलो ना कुछ प्रॉब्लम हो रहा है बताईए हांगी ना देखो तो मेरा बोलने का यह मतलब है आपको m को कैसे भी करके differentiate करना है तो आप क्या कीजिए dm multiply कर दीजिए dm divide कीजिए क्योंकि नीचे अगर dm नहीं होगा तो आप differentiate m को नहीं कर सकते तो अभी आप क्या करेंगे ये बाला dm को इधर लईए ये बाला dx को इधर ले लिजे तो क्या हो जाएगा बताईए ना दा dy by dx क्या लिखेंगे आप dm का cube by dm ठीक है into dm by dx कुछ प्रॉब्लम में बताईए इस ही को ही बोलते है chain rule इस ही को ही बोलते है कि multiply करो divide करो इस ही को ही बोलते है chain rule ठीक है ये dm ये dm कर जाएगा सही में ठीक है अब आप इसको differentiate कर सकते हो नीचे m उपर m ये वाला formula आप use कर लेंगे ठीक है ना ये वाला formula आप use कर लेंगे आपको बोला गया था x का power ndx ये वाला formula आप use कर लेंगे ठीक है ना इस पार्ट में कर लीजे तो यहाँ पर आप क्या कर लीजे ना use the formula use the formula ठीक है formula use कर लीजे यहाँ पर आप क्या करेंगे यहाँ पर आप क्या कर लेंगे ना use the value of m the value of m यहाँ पर m का value यूज कीजिए, यहां पर formula यूज कीजिए, तो क्या हो जाएगा, बताइए, ना dy by dx equal to, power multiply करेंगे, power घटाएंगे, क्योंकि सही में, हाँ कि ना, तो 3m का power घटाएंगे, तो क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा, हाँ कि ना, into d by dx of, m कितना है, देखो, m कितना है, 8x का square, plus 3x का cube, plus 4, हाँ कि ना, रहे भई, अब आप कर सकते हैं, यहां पर देखो, power नहीं है, अब आप कर सकते हैं, d by dx को multiply कर दो, सब में, तो क्या हो जाएगा, dy by dx equal to, 3m square, sorry, 3m का square, into, इसको आप direct answer कर सकते हो, हाँ कि ना, direct answer कर सकते हो, नीचे को होने, x, x को छोड़ के बाकी जो होगा, constant, यहाँ पर x नहीं है, तो x का फ़बार, 0, तो direct कर लो, 2 into 8, कितना हो जाएगा, 2 into 8, कितना हो जाएगा, बताओ, 2 into 8, 16x, प्लस, यह 3, 3 जा, 9x square, 0 into something, 0, answer, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर dy by dx क्या हो जाएगा, इसका trick भी है, इसका trick बताएगे अभी, ठीक है, direct करेंगे, इतना सारा कुछ जिन जट नहीं answer, question देखा, answer लिखा, direct करेंगे, तो देखो क्या हो जाएगा, 3 into m क्या था, 8x का square, 3x cube plus 4 का power square into 16x plus 9x square, ठीक है रहे, answer, इतना रख लेना, और कुछ नहीं करना, इतना answer रख लेना, ठीक है, इतना answer रख लेना, कुछ समझा है, next question करें, ठीक है, next question करें, फिर, ठीक है, direct कर लेंगे, अगर आप direct करते तो इसको क्या करते देखो, इसको, इसी question को अगर आप direct करते तो क्या करते, क्या दिया था, रहे, y मेरा, y क्या दिया था, 8x square, प्लस 3x cube, प्लस 4, का power cube, क्या पुछा था, dy by dx, आपका answer क्या आया, आपका answer आया, dy by dx इक्वल्स टू, देखो, direct क्या करेंगे, इसको आप m ले लो, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, y equals to m cube, तो आप क्या करेंगे, direct answer, 3 है ना, 3m square, dm by dx, ट्रिक है, let अभी रेको, let ध्यान दो, तो ये क्या answer आजाएगा, देखो, क्या answer आजाएगा, तो dy by dx क्या आजाएगा था मेरा, 3 into 8x square, प्लस 3x cube, प्लस 4 का power square, dm by dx क्या आजाएगा, dm by dx, ठीक है, dm by dx क्या आजाएगा, बताओ, dm by dx क्या आजाएगा, यहाँ पे, 16x plus 9x का square, 16x plus 9x का square, answer, हाँ, देखो ये, एक को सिन करते हैं, इसी type का, direct, direct use करके, ठीक है, direct use करेंगे, तो देखो, let दिया, y equals to, 8x cube minus 4x square, प्लस 40, का power minus 6, ठीक है, बोला, dy by dx निका आली है, क्या हो जाएगा, बताओ, पावर कितना है, minus 6, जहाँ से सुनो, direct करेंगे, पावर कितना है, minus 6, पावर कितना है, minus 6, minus 6 multiply करो, पावर घटा हो एक, देखो, पावर कितना था, 3 था, पावर क्या किये, multiply किये, 3 का पावर को घटा के क्या किये, 2, 6 minus 6 से, पावर घटा हो, घटाने से क्या हो जाएगा, माइनस 6 से घटने से क्या हो जाएगा माइनस 7 हागी ना तो क्या अगरो माइनस 6 इन्टू 8X क्यूब माइनस 4X स्क्वेर प्लस 40 का पावर माइनस 7 यह अंदर का अगर आप M लिये हो ठीके हो गया DM by DX तो D by DX अफ अंदर जो है D by DX अंदर जो है अंदर क्या था 8X क्यूब माइनस 4X स्क्वेर प्लस 40 अंसर तो D by DX क्या हो जाएगा माइनस 6 8X क्यूब माइनस 4X स्क्वेर प्लस 40 का पावर माइनस 7 इन्टू X है ना मल्टिपलाई करो 3 एट जा 24 X स्क्वेर 2 फोर जा 8X X नहीं है 0 अंसर कुछ समझ पारे ओरे भई पावर मल्टिपलाई करो पावर घटा हो अंदर जो है उसको डिफ्रेंटियेट कर दो अंसर हां कि ना एको सिन और करेंगे एको सिन और करेंगे ओट्रिक लगा के बोला है Find D Y by D T ठीक है 8 T Q माइनस 3 X स्क्वेर T स्क्वेर प्लस 4 X का पावर माइनस 8 क्या बोला मैंने D Y by D T क्या बोला मैंने डाइरेट करेंगे पावर मल्टिपलाई करो पावर कितना है माइनस 8 जो है ओ लिखो पावर एक घटा दो ठीक है माइनस 3 X स्क्वेर T स्क्वेर हाँ कि ना प्लस 4 X पावर घटा होगे माइनस 8 था माइनस 8 से घट के पावर क्या होगा 1 घटा होगे तो क्या हो जाएगा माइनस 9 हो जाएगा अब अंदर जो है अब अंदर जो है उसको differentiate कर दो, अंदर जो है उसको differentiate कर दो, तो क्या हो जाएगा d by dt of, अंदर क्या है 8t cube minus 3x का square t square plus 4x कर दो answer आ जाएगा, तो minus 8 8t cube minus 3x का square t square plus 4x का power minus 9, यह answer क्या हो जाएगा बताओ इसको कर लो, तो यह नीचे t है t को छोड़के बाकी जोगा, उसब constant होगा तो 8, 3 जा, 24 t square, हांगे ना, यह x constant होगा, तो यह t को छोड़के बाकी जोगा constant, तो t का power कितना है, 2, तो 2, 3 जा 6x square t यहाँ पर t है ही नहीं तो नहीं है मतलब, t का power 0 तो 0 into something, 0 answer समझ रहो रहे बाई और कुछ नहीं करना, इतना करके रख लेना, यह answer है आपका ठीक है